पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, मैं पेन बदल लेता हूँ थोड़ा। पहला क्वेश्चन हमारे सामने, शीत युद्ध का सबसे बड़ा प्रतीक था, यानी शीत युद्ध का सबसे बड़ा प्रतीक अपन को बताना है। तो अब अपन के पास में चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है बर्लिन की दीवार का खड़ा किया जाना, दूसरा बर्लिन की दीवार का गिराया जाना, तीसरा हिटलर के नेतृत्व में नाजी पार्टी का उत्थान, और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो आपको मैं ज़्यादा टाइम नहीं दे रहा हूँ, आप यदि थोड़ा टाइम लेना चाहते हो तो वीडियो को रोक कर भी टाइम निकाल सकते हो और आंसर सोच सकते हो। तो इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर ए है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी बर्लिन की दीवार का खड़ा किया जाना ही शीत युद्ध का सबसे बड़ा प्रतीक माना जा सकता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, बर्लिन की दीवार कब बनाई गई थी? यानी बर्लिन की दीवार कब बनाई गई थी, ये डेट पूछ रहा है कि बर्लिन की दीवार कब बनाई गई थी। तो हमारे पास में चार ऑप्शन है, पहला उन्नीस सौ इकसठ, दूसरा उन्नीस सौ इक्यावन, तीसरा उन्नीस सौ इकहत्तर और चौथा उन्नीस सौ इक्यासी। तो अपन को राइट आंसर बताना है। इसका जो राइट आंसर है वो ए है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ इकसठ को बर्लिन की दीवार बनाई गई थी, इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमारे सामने है। तीसरा क्वेश्चन, शॉक थेरेपी अपनाई गई थी, शॉक थेरेपी अपनाई गई थी। चार ऑप्शन है, उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ नब्बे और उन्नीस सौ बानवे। तो राइट आंसर बताना है अपन को। इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ नब्बे। उन्नीस सौ नब्बे इसका राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ नब्बे को, उन्नीस सौ नब्बे को शॉक थेरेपी अपनाई गई थी। चौथा क्वेश्चन देखते हैं अपन। चौथा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन है, पूर्वी जर्मनी के लोगों ने बर्लिन की दीवार गिराई। यानी ये जो पूर्वी जर्मनी के लोग थे, इन्होंने, ये जो पूर्वी जर्मनी के लोग थे, इन्होंने जो बर्लिन में जो दीवार बनाई गई थी उसको गिरा दिया था। तो ये समय बुझ रहा है कि कब गिराया था पूर्वी जर्मनी के लोगों ने। तो चार ऑप्शन हमारे पास में, हमारे पास में चार ऑप्शन हैं, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ नवासी और उन्नीस सौ इकसठ। तो पहले हमने देखा कि उन्नीस सौ इकसठ को तो इसको खड़ा किया गया था, ठीक है, बर्लिन की दीवार को उन्नीस सौ इकसठ में तो खड़ा किया गया था, तो ये तो हो नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि ये गिराने की बात कर रहा है, खड़ा करने की बात नहीं कर रहा। खड़ा तो उन्नीस सौ इकसठ में किया गया, तो ये आंसर नहीं होगा। इसका जो राइट आंसर है वो सी है। उन्नीस सौ नवासी को बर्लिन की दीवार को गिराया गया था पूर्वी जर्मनी के लोगों द्वारा, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन, सोवियत संघ के विघटन के लिए किस नेता को जिम्मेदार माना गया? यानी सोवियत संघ के विघटन के लिए किस नेता को जिम्मेदार माना गया था? क्योंकि सोवियत संघ का विघटन उन्नीस सौ इक्यानवे को हो गया था और उसमें एक नेता को जिम्मेदार ठहराया गया था। तो इन ऑप्शनों में अपन को बताना है कि कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। तो चार ऑप्शन है, पहला निकिता क्रुश्चेव, दूसरा स्टालिन, तीसरा बोरिस येल्तसिन और चौथा मिखाइल गोर्बाचेव। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा मिखाइल गोर्बाचेव। इसने जो नीतियाँ अपनाई उसके कारण ही सोवियत संघ का विघटन हो गया था। तो आपको क्लियर ही समझ में आ गया होगा कि मिखाइल गोर्बाचेव के कारण ही सोवियत संघ का विघटन हुआ था। तो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारे सामने आ रहा है। सारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ मैं, सारे सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सॉरी, सोवियत संघ के विभाजन के बाद विश्व पटल पर कितने नए देशों का उद्भव हुआ? यानी सोवियत संघ के विभाजन या विघटन हुआ था उसके बाद का, बाद में वो ये पूछ रहा है कि नए देशों का उद्भव हुआ था। यानी सोवियत संघ का जब विघटन हुआ था, विभाजन हुआ था, उसके बाद कितने नए देशों का उद्भव हुआ, कितने नए देशों का निर्माण हुआ, वो पूछ रहा है इस टॉप ये इस क्वेश्चन में। तो चार ऑप्शन है, पहला ग्यारह, दूसरा नौ, तीसरा दस और चौथा पंद्रह। तो इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर है वो डी है। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पंद्रह देशों का उद्भव हुआ सोवियत संघ के विघटन के बाद, सोवियत संघ के विभाजन के बाद। विभाजन का मतलब आप विघटन भी बोल सकते हो। तो पंद्रह पंद्रह देश नए आए विश्व पटल पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सातवां क्वेश्चन। सातवां क्वेश्चन हमारे सामने है। सातवां क्वेश्चन, साम्यवादी गुटों के विघटन का प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव पड़ा। यानी साम्यवादी गुटों के विघटन से जो अंतर्राष्ट्रीय उस समय की राजनीति थी उस पर क्या प्रभाव पड़ा, ये क्वेश्चन ये बोल रहा है। क्योंकि साम्यवादी गुटों का विघटन मैंने बता दिया है उन्नीस सौ इक्यानवे को हुआ था और उसके बाद विश्व की जो राजनीति थी उस पर क्या प्रभाव पड़ा वो ये पूछ रहा है इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो चार ऑप्शन है हमारे पास में, दो ध्रुवीय विश्व व्यवस्था का उदय, बहु विश्व सॉरी बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था का उदय, एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था का उदय, इनमें से कोई नहीं। तो हमारा जो राइट आंसर है फ्रेंड्स, हमारा राइट आंसर हमारा राइट आंसर सी है। सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था का उदय। एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था का मतलब क्या होता है वो समझो। एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था का मतलब ये होता है कि विश्व में एक ही महाशक्ति का होना। साम्यवादी गुट का विघटन हो गया था उन्नीस सौ इक्यानवे को। उन्नीस सौ में से पहले यानी 1945 से उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच में दो महाशक्तियाँ थी, संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ। इसके बीच में शीत युद्ध भी चला था। तो उस टाइम को दो ध्रुवीय विश्व व्यवस्था का उदय माना जा सकता है, यानी दो ध्रुवीय विश्व उस टाइम थे। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के विघटन के बाद में एक ही महाशक्ति रह गई। इसी कारण एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था का उदय माना जा सकता है साम्यवादी गुटों के विघटन के बाद। तो इसका जो राइट आंसर है वो एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था का उदय। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, यदि फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लग रहा हो तो इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हो, कमेंट भी कर सकते हो और आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो, क्योंकि आप सब्सक्राइब करते नहीं हो। प्लीज़ सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को, ताकि हम भी, हमारी मेहनत भी रंग लाए एक दिन। ठीक है, आपकी उंगली में ही हमारी मेहनत छिपी हुई है। तो क्वेश्चन हमारे सामने है, वर्तमान विश्व में कौन सा एकमात्र देश महाशक्ति है? वर्तमान विश्व यानी वर्तमान समय, यानी वर्तमान जो टाइम चल रहा है उसमें अपन को ये बताना है कि विश्व की महाशक्ति कौन सी है, यानी सबसे ताकतवर देश। ठीक है, तो हमारे सामने चार ऑप्शन है। पहला है रूस, दूसरा चीन, तीसरा अमेरिका और चौथा फ्रांस। तो आपको राइट आंसर बताना है। इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड सी है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका। अमेरिका विश्व की महाशक्ति है। उन्नीस सौ इक्यानवे को सोवियत संघ को पछाड़ कर अमेरिका सबसे आगे आ गया और आज भी विश्व की, विश्व की ध्यान रखना फ्रेंड्स, विश्व की महाशक्ति अमेरिका है। और इसे अपन ये भी बोल सकते हैं एक ध्रुवीय विश्व, यानी वर्तमान में एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था है, क्योंकि विश्व में एक ही महाशक्ति है और वो है अमेरिका। तो नवा क्वेश्चन देखते हैं अपन। नवा क्वेश्चन हमारे सामने है, दो, सॉरी मैं इसको रोक लेता हूँ। दो ध्रुवीय विश्व का आरंभ कब माना जाता है? यानी दो ध्रुवीय विश्व आ गई ना बात। दो ध्रुवीय विश्व सबसे पहले समझो कि मैंने पहले भी समझा दिया है, दोबारा समझा रहा हूँ। दो ध्रुवीय विश्व क्या है? विश्व में दो महाशक्तियों का होना ही दो ध्रुवीय विश्व है। अब दो ध्रुवीय विश्व का आरंभ कब माना जाता है, मैंने पहले ही बता दिया, 1945 से उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच का जो टाइम था वो अपन दो ध्रुवीय विश्व के नाम से जानते हैं। तो मैंने इसी में आंसर बता दिया है, फिर भी आप आंसर बता सकते हो। तो हमारे पास में चार ऑप्शन है, 1945, 1948, 1956, 1960। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर हो जाएगा 1945 से 1945 से ही दो ध्रुवीय विश्व का आरंभ माना जाता है, क्योंकि मैंने अभी अभी बताया कि 1945 से उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच में दो ध्रुवीय विश्व व्यवस्था रही, तो इसका आरंभ हो गया 1945 को। क्या दिक्कत है? अगला क्वेश्चन भी इसी पर आधारित है। यदि आप थोड़ा बहुत दिमाग लगाएं तो राइट आंसर कर सकते हैं, क्योंकि आंसर मैंने पहले ही बता दिया, इसका भी बता दिया, अगले जो आगे क्वेश्चन आएगा उसका भी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 1945। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है ये, ये भी उसी पर आधारित है, आपको थोड़ा दिमाग लगाना है। दो ध्रुवीयता का अंत कब से माना जाता है, यानी दो ध्रुवीयता का अंत कब से माना जाता है ये बताना है अपन को। तो चार ऑप्शन है हमारे सामने, पहला है 1980, दूसरा 1970, तीसरा उन्नीस सौ इक्यानवे और चौथा उन्नीस सौ छिहत्तर। तो फ्रेंड्स आपने सही आंसर बताया होगा, आप कमेंट में लिखकर बताना कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो सी है, उन्नीस सौ इक्यानवे को। उन्नीस सौ इक्यानवे को दो ध्रुवीयता का अंत माना जाता है। मैंने पहले ही बता दिया है 1945 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक दो ध्रुवीय व्यवस्था रही, तो इसका प्रारंभ तो 1945 को हो जाएगा और अंत उन्नीस सौ इक्यानवे को हो जाएगा। पिछले क्वेश्चन में प्रारंभ हो जाता तो इसका 1945 आंसर हो जाएगा और अंत हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यानवे। उन्नीस सौ इक्यानवे ये दे रखा है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा ही लगा होगा। आप सभी को thank you, आप सभी को जय हिंद, आप सभी को जय हिंद, जय Bharat। Thank you all friends. यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। सब्सक्राइब करो चैनल को ताकि मैं और वीडियो बना सकूं। आप कमेंट में लिखकर बोलना कि कितने क्वेश्चन आपके ठीक हुए, मुझे बहुत ही प्रशंसा होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you.